राम लक्ष्मण की कहानी। कार्तिक मास में राम लक्ष्मण की कहानी सुनने का भी बहुत महत्व है। एक जाट जाटनी बहुत गरीब थे। जाटनी जाट से बोली, मैं तुम्हें चार रोटी बना के दूंगी, तुम नदी किनारे जाना, वहाँ भगवान राम लक्ष्मण आते हैं, वहाँ जाके कहना राम बड़े लक्ष्मण छोटे, वे बैठे अम्बे की डाली, वे बैठे चंबे की डाली, मिट्टी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। जाट रास्ते भर याद करता चला गया, वहाँ जाके भूल गया। वहाँ बोला, लक्ष्मण बड़े राम छोटे, वे बैठे अम्बे की डाली, वे बैठे चंबे की डाली, मिट्टी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। राम बोले, लक्ष्मण लक्ष्मण तुम्हें बड़ा बताया है, तुम कुछ दे दो। लक्ष्मण बोले, हे भगवान राम, इसकी बुद्धि तो मलिन हो गई है, यह मूर्ख है, कहीं राम से भी बड़ा कोई दुनिया में है? राम बोले, नहीं लक्ष्मण, इसने तुम्हें बड़ा बताया है, तुम्हें कुछ दो। लक्ष्मण थोते बांस में मोहर असरफी भरकर उस जाट को दे दी। रास्ते में बड़ा खुश हुआ, जाट की मोहर असरफियाँ मिली हैं। रास्ते में मोहर असरफियों को चोरों ने उससे ठग लिया। घर गया, जाटनी बोली, कुछ मिला? तो जाट बोला, हाँ मिला तो था, परंतु रास्ते में चोरों ने छीन लिया। जाटनी बोली, कोई बात नहीं, कल फिर जाना। अगले दिन जाटनी ने फिर चार रोटी बनाकर दी और फिर सिखलाया कि राम बड़े लक्ष्मण छोटे, वे बैठे अम्बे की डाली, वे बैठे चंबे की डाली, माटी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। रास्ते भर जाट याद करता हुआ चला जा रहा था और वहां जाकर फिर भूल गया। फिर बोला, लक्ष्मण बड़े राम छोटे, वे बैठे अम्बे की डाली, वे बैठे चंबे की डाली, माटी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। राम बोले, हे लक्ष्मण, आज भी तुम्हें बड़ा बताया है, तुम कुछ इसे दे दो। लक्ष्मण बोले, हे राम, इसकी तो बुद्धि भ्रष्ट हो गई है, मूर्ख है, कहीं राम से बड़ा कोई दुनिया में है? नहीं। राम बोले, नहीं लक्ष्मण, तुम्हें इसे बड़ा बताया है तुम्हें, तो तुम इसे कुछ ना कुछ तो दो।
लक्ष्मण ने सोने की ईंट दे दी। बड़ा खुश हुआ जाट और सोने की ईंट लेकर खुशी खुशी चल दिया। रास्ते में चोरों ने फिर ईंटें छीन ली। घर गया, जाटनी ने पूछा, कुछ मिला? जाट बोला, मिला तो था, रास्ते में चोरों ने फिर छीन लिया। जा तुम जाटनी ने कहा, तुमने क्या कहा? जाट बोला, मैं तो लक्ष्मण बड़े राम छोटे हुए बैठे अम्बे की डाली, हुए बैठे चंबे की डाली, माटी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। जाटनी बोली, तुम तो बड़े भोले हो, कहीं भगवान राम से कोई बड़ा है? कल फिर जाना, ठीक ठीक बोलना। अगले दिन फिर चार रोटी बना कर दी। फिर जाट गया और इस दिन वह पूरे रास्ता रटता गया कि आज बिल्कुल गलती नहीं करूँगा। और वहां जाकर उसने ठीक ठाक बोला, राम बड़े लक्ष्मण छोटे, वे बैठे अम्बे की डाली, वे बैठे चंबे की डाली, माटी का दशरथ बनावे, दे परिक्रमा घर को आवे। लक्ष्मण जी बोले, भगवान आज तो आ इसको अकल आ गई है, इसने आपको बड़ा बताया है। भगवान राम मुस्कुराते हुए आए और बोले, भाई मेरे पास क्या है, यह जोहड़ की मिट्टी है, ले जा। अपने हाथ से थोड़ी सी मिट्टी की डली दे दी। जाट बड़बड़ करने लगा कि बुढ़िया माई ने उल्टी सीख दिया, जाटनी ने उल्टा बता दिया। रोज सोना चांदी मिलता था, अभी चलो वो चोरों ने छीन लिया, कोई बात नहीं, मेरे नसीब में नहीं था, लेकिन लक्ष्मण जी कुछ देकर ही विदा करते थे। आज जो मैंने ना जाटनी के कहने में आके राम को बड़ा बता दिया, तो ये मिट्टी की डली दे दी है मुझे। मिट्टी लेकर उदास मन से घर की ओर चल दिया। बीच रास्ते में चोरों ने फिर रोका, पूछा, आज क्या लाया है? चोरों से बोला, क्या लाया हूँ, आज ये मिट्टी मिली है। मिट्टी देखकर चोर भी कुछ नहीं बोले और वह जाट घर को चला गया। जाटनी बोली, कुछ मिला? जाट गुस्से में एकदम मुझसे बोला, आंखें तरेर कर, तेरी उल्टी सीख के कारण मिट्टी की डली मिली। जाटनी बोली, कोई बात नहीं, कुछ तो लेकर घर को आए हो। बड़े रोज तो तुम खाली हाथ आ जाते थे, मिट्टी कुछ ना कुछ तो काम आएगी, चूल्हा लीप लूंगी, आंगन लीपूंगी। तुलसी के पौधे के नीचे रखकर उस मिट्टी को सो गए। सवेरे उठकर देखा तो हीरे मोती जगमगा रहे हैं। भगवान राम तो मिट्टी को भी सोना कर दें, जैसे भगवान राम ने उनका दरिद्रता दूर की, ऐसे सबकी करना। जाट जाटनी ने जब देखा तो उनको बड़ा आश्चर्य हुआ और पल भर में उनकी दरिद्रता दूर हो गई।
हे भगवान राम, जैसे आपने जाट जाटनी को उनके दुखों को दूर किया, उनकी दरिद्रता दूर की, वैसे ही कहानी कहने वाले और कहानी सुनने वाले और हुंकारा भरने वाले की दरिद्रता दूर करना। बोलो श्रीमन, बोलो भगवान श्री राम की।